नमस्कार, मैं हूं प्रभाकर मणि तिवारी और पूर्वोत्तर का झरोखा नामक इस खास कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मैंने पहले ही कहा था कि इस कार्यक्रम के ज़रिए मैं इलाके की अनूठी खबरों के बारे में आपको बताता रहूँगा, उनको जिनको मुख्य धारा की मीडिया में जगह नहीं मिल पाती है। इसी सिलसिले में मैंने हाल में आपको बताया था कि किस तरह पूर्वोत्तर के पर्वतीय राज्य त्रिपुरा से अनानास और नींबू का मध्य पूर्व के देशों में निर्यात किया जाता है और पिछले सप्ताहांत के दौरान पहली बार यहाँ पैदा होने वाले कटहल की खेप परीक्षण के तौर पर इंग्लैंड भेजी गई थी और राज्य में जैविक खेती को काफ़ी बढ़ावा दिया जा रहा है और यही वजह है कि फलों और बाकी खाद्यान्नों के निर्यात को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसलिए दो साल पहले मध्य पूर्व को अनानास और नींबू का निर्यात शुरू किया गया था और अब कटहल का निर्यात शुरू किया गया है। अब ताज़ा मामला यह है कि राज्य में एक उद्यमी ने बांस की पत्तियों से चाय तैयार किया है। सुनने में बहुत अजीब सा लगता है, चाय से हम लोग सब परिचित हैं, लेकिन चाय हम जानते हैं कि दार्जिलिंग और असम समेत दक्षिण भारत और उत्तराखंड की पहाड़ियों में जो चाय बागान है वहाँ पैदा होती है। खासकर असम और दार्जिलिंग की चाय तो बहुत मशहूर है। त्रिपुरा में भी कुछ चाय बागान है जहाँ पारंपरिक तरीके से चाय बागानों में <coughs> चाय तैयार की जाती है। लेकिन हम में से शायद किसी ने भी यह नहीं सुना होगा कि बांस की पत्तियों से भी चाय बन सकती है। और त्रिपुरा बांस की खेती के लिए मशहूर है। यहाँ बांस के चावल भी होते रहे हैं और दूसरे उत्पाद भी बांस के बनाए जाते रहे हैं। हस्तकला के जरिए उनका निर्यात भी किया जा रहा है। बोतल भी बनाए जाते हैं बांस के, जो पर्यावरण के लिए भी बहुत अच्छे हैं और पारंपरिक प्लास्टिक के बोतलों की जगह। और अब बांस की पत्ती से जो चाय बनी है ये काफ़ी लोकप्रिय हो रही है और इसे बनाया है एक आदिवासी तबके के समीर जमातिया ने और उनका कहना है कि इस चाय की भारी मांग है, इसका स्वाद भी वैसा ही है जैसे पारंपरिक चाय का होता है, लेकिन यह स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत बेहतर चाय है। और उन्होंने दिल्ली के एक निर्यातक को 500 किलोग्राम 500 किलो चाय की पहली खेप भेजी है जो उसे विदेशों में भेज रहे हैं। और इस चाय के बारे में सुनकर सुदूर दक्षिण तमिलनाडु के मदुरई से भी एक उद्यमी यहाँ आए थे। उन्होंने तीन चार दिन रहकर वहाँ उत्पादन की पूरी प्रक्रिया देखी और अपने साथ तीन चार किलो चाय परीक्षण के तौर पर ले गए। और असम और दार्जिलिंग चाय जहाँ बीसियों हज़ार रुपए किलो तक बिकती है, काफ़ी मशहूर है, लेकिन जो बांस की पत्तियों से ये चाय बनी है इसकी कीमत बहुत कम है, आम आदमी की पहुंच है इस तक महज एक सौ बीस रुपये किलो है। और समीर अपने काम के सिलसिले में चीन समेत कई एशियाई देशों में काम कर चुके हैं। बांस पर उन्होंने काफ़ी काम किया है, बांस के उत्पादों पर काफ़ी काम किया है।
और उनका कहना है कि बांस की पत्तियों को संग्रह करने से लेकर प्रोसेसिंग, पैकेजिंग, चाय की पत्ती का उत्पादन सब उन्होंने अपने बूते कहा किया है। और समीर का दावा है विशेषज्ञों के हवाले कि बांस की चाय जो बनती है बांस की पत्तियों से, तो उसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबायोटिक गुण होते हैं और इससे जो सिलिकॉन और बाकी चीज़ें इसमें है, इससे बालों, त्वचा, नाखूनों को स्वस्थ रखने के साथ हड्डियों और दांतों को मजबूत रखने में मदद मिलती है। और उनका कहना है कि यह एक अलग ही स्वाद देती है। त्रिपुरा में बांस की लगभग तीस किस्में पैदा होती है और समीर का दावा है कि उन सबसे चाय बनाई जा सकती है, चाय की पत्तियां तैयार की जा सकती है। फ़िलहाल उन्होंने जो चाय तैयार की है, इसके लिए कोकाइच प्रजाति, कोकाइच किस्म के जो बांस है उनकी पत्तियों का इस्तेमाल किया है और उनको उम्मीद है कि बांस की पत्तियों वाली यह चाय वैश्विक बाज़ारों में अपनी मजबूत उपस्थिति दर्ज कराएगी। और जैसा कि मैंने पहले बताया, उन्होंने चीन और जापान में भी इसका प्रशिक्षण लिया है और इसे अब bamboo leaf tea कहा जा रहा है और इसकी मार्केटिंग के लिए विदेशों में इसके निर्यात के लिए भी तमाम तैयारियां की जा रही हैं। और त्रि समीर त्रिपुरा में गोमती ज़िले के एक दूर दराज गांव में रहते हैं, इस तकनीक के जानकार हैं, कई साल चीन में बिता चुके हैं। इसके अलावा जापान, वियतनाम, कंबोडिया जैसे देशों की भी यात्राएं की है। और उनका दावा है कि चाय के शौकीनों और व्यवसायियों के अलावा तमिलनाडु समेत कई राज्यों के निर्यातकों ने इस चाय में दिलचस्पी दिखाई है। और समीर ने पहले एक ख़ास किस्म की घास से उगने वाले चावल में भी योगदान किया था और इसका सैंपल फ़िलहाल दिल्ली और मदुरै के व्यापारियों ने ख़रीदा है। और इस चाय का मुख्यतः वे जो व्यापारियों के ज़रिए है ब्रिटेन और जर्मनी में निर्यात करना चाहते हैं। दूसरे राज्यों के व्यापारियों से भी उनकी बातचीत चल रही है। और जमातिया, जो समीर जमातिया हैं, वो bamboo सोसाइटी ऑफ इंडिया के भी सदस्य हैं और बांस के उत्पादन और बांस की नई प्रजातियों को बढ़ावा देने में वो काफ़ी काम करते हैं। तो अब ये एक नए किस्म की चाय है, तो क्या आप तैयार हैं बांस की पत्तियों के चाय का स्वाद उठाने के लिए? तो जल्दी ही बाज़ारों में, मुझे लगता है जैसा समीर ने बताया कि घरेलू बाज़ारों में भी यह चाय जल्दी ही उपलब्ध होगी, विदेशों में भी इसकी मांग है। और सबसे दिलचस्प बात है, सबसे अच्छी बात है कि इसकी कीमत बहुत कम है, इसलिए आम लोग भी आसानी से घर में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं ऐसी ही अनूठी खबरें आपको बताता रहूँगा। मेरा कार्यक्रम लगातार देखते रहें और इसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में अगर घंटी का निशान भी दबा देंगे तो आपको मेरे कार्यक्रमों की सूचना नियमित रूप से मिलती रहेगी। और पसंद आए तो अपने मित्रों और परिजनों से शेयर करें और अपनी टिप्पणी के ज़रिए उत्साह बढ़ाना नहीं भूलें। धन्यवाद, नमस्कार।